हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello, जय हिंद आप सभी को भाई। मैं Vineet Tiwari, faculty of CSAT, आपका स्वागत करता हूं StudyIQ IAS Hindi में। एक बार सभी लोग बता दीजिए कैसे हैं कमेंट करके। और आज की क्लास, आज सैटरडे, और आपको पता होगा सैटरडे में मैं एक ऐसा टॉपिक की क्लासेस लेता हूं जिसमें आप लोगों को पता चलता है कि सीसेट के लिए क्या इंपॉर्टेंट है या सीसेट के बारे में बातें हम थोड़ी बहुत करते हैं पढ़ाई को छोड़ के। तो आज की क्लास का एक बहुत शानदार मुद्दा मैंने उठाया है कि अगर maths और Reasoning में आप कमजोर हैं तो क्या UPSC CSAT क्लियर हो सकता है। ओके, ये बड़ा प्रश्न है, यक्ष प्रश्न है आपके लिए। और अक्सर अब इस समय मुझे मेल भी बहुत आने लगे हैं बच्चों के कि सर maths का हो नहीं पा रहा है या maths थोड़ा सा कमज़ोर है, मैं क्या करूं, ये पहले से पूरे साल मैंने रिवीजन नहीं किया तो किस तरीके से करना होगा। तो देखिए, इस इन सब सवाल का जवाब देने देने के लिए मैं आपको थोड़ा सा पीछे लेके चलूँगा कि अगर सीसेट का पूरा स्ट्रक्चर बताऊं पेपर का, तो कुछ इस तरीके का है कि तीन पार्ट में पूछा जाता है, maths, reasoning and comprehension. Okay, अब maths, Reasoning, कॉम्प्रिहेंशन पूछा जाता है और इनमें नंबर्स की बात करें तो अगर ध्यान से देखेंगे पिछले तीन साल का डेटा मैंने आपके सामने रखा है फ्लो चार्ट से। तो देखिए maths में आपके आ रहे हैं टोटल maths और Reasoning मिला के आप देखोगे तो 53 क्वेश्चंस हैं, लेकिन कॉम्प्रिहेंशन में कांस्टेंट 27 क्वेश्चंस पूछ ही रहे हैं, कॉम्प्रिहेंशन में हर साल पूछ रहा है, ठीक है, 27 क्वेश्चन, 27 क्वेश्चन। अब हमें क्वालिफाई करने के लिए जरूरत है 80 क्वेश्चन है टोटल, उसका 33% करना हो। अगर क्वेश्चन वाइज देखेंगे तो 33% निकालेंगे तो 26 पॉइंट समथिंग आएगा। मान लो इसका 27 अप्रोक्सीमेट मैं मान के चल रहा हूं, ठीक है, 27। ओके, अगर इन्हीं को नंबर के हिसाब से देखेंगे तो एक क्वेश्चन ढाई नंबर का होता है, तो टोटल 200 नंबर का हो गया, तो 200 का अगर तैंतीस तैंतीस परसेंट निकालेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 66 नंबर होते हैं मिनिमम। नेगेटिव मार्किंग भी आपकी वन थर्ड, तो उसका भी ध्यान रखें। तो आपको कुल सब अगर नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो पूरा कट के आपका सिक्सटी सिक्स आना चाहिए, उससे कम आएगा तो आप नहीं क्वालिफाई करेंगे, उससे ज्यादा आएगा तो आप गाजे बाजे <laughs> डंके के चोट पे क्वालिफाई कर लेंगे। ओके, मैटर ये रहा। अच्छा, क्वेश्चन के क्वेश्चन के अगर तरीके से देखेंगे कितने क्वेश्चन सही करने पड़ेंगे सर, तो कम से कम 27, 28 क्वेश्चन के आसपास होता है, ये मिनिमम बाउंड्री लाइन होता है कि इतने हमें करने ही हैं सही। लेकिन अगर ये बाउंड्री लाइन है, अगर इसको हम देखेंगे, मैं बार बार कहता हूं बच्चों से कि अगर आप इसको देखोगे ना तो फिर आप परेशान हो जाओगे। बाउंड्री लाइन जहां भी देखें ये चलो बाउंड्री लाइन है ट्वेंटी एट ही क्वेश्चन करने हैं, तो फिर आपका सीसेट नहीं होगा।
मैं श्योरिटी इसके लिए रहा हूं। आपकी 100% एक्यूरेसी, कोई भी ऐसा इंसान नहीं कि जो एकदम दावा कर दे कि मेरी 100% एक्यूरेसी है। इवन मैं, मेरी खुद इतनी अच्छी है, maths Reasoning है अच्छा है, आ, थोड़ा कॉम्प्रहेंशन अच्छा है, तो अगर मैं कहूं कि अगर अपने को भी मैं, मैं भी अगर अटेम्प्ट करूं ना 30 क्वेश्चन या 28 क्वेश्चन अटेम्प्ट करूं तो एग्जैक्ट सही होना मतलब है 99% एक्यूरेसी हो सकती है मेरी, लेकिन हो सकता है कभी-कभी अक्सर सिली मिस्टेक्स हो जाते हैं। क्वेश्चन कर रहा है आदमी, एग्जाम का प्रेशर, बहुत सारे प्रेशर भी रहते हैं ऊपर, तो एक दो क्वेश्चन का मार्जिन लेके चलना चाहिए। तो कुल मिला के आप अपने लिए 35 प्लस क्वेश्चन का मार्जिन लेके चलिए कि दो चार क्वेश्चन भी गलत भी होगा तो उसका नेगेटिव मार्किंग भी कटेगा, वन थर्ड वन थर्ड कटेगा, तो भी आप बाउंड्री लाइन तक रहे, गिरते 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 गिरे ना, संभल जाए। समझ पा रहे हैं आप? तो thirty five plus question करना है, और 35 प्लस क्वेश्चन इसका मतलब उसमें 36 37 38 क्वेश्चन कितने भी हो सकते हैं, 35 प्लस क्वेश्चन है। ओके, अब ये हमें करना है। अब ये कहां कहां से कैसे करना वो समझना पड़ेगा। तो कुछ बच्चे कहते हैं अच्छा यह मैंने अभी इसका, इसका मैंने आपको रखा ही था कि, कि अगर maths Reasoning कमजोर है तो क्या CSAT Qualify हो सकता है। तो अगर इस प्रश्न का जवाब दूं कि अगर maths Reasoning का एक भी पार्ट, एक भी पोर्शन अगर आप नहीं करोगे ना, एक भी पोर्शन नहीं करोगे तो भी CSAT Qualify होने में आपको हो सकता है ये प्रॉब्लम, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन में आपको पूरा का पूरा करना पड़ेगा। <coughs> कुछ लोग ऐसा भी सोच रहे होंगे सर चलिए कॉम्प्रिहेंशन पूरा कॉम्प्रिहेंशन पे कर लेते हैं फोकस, Reasoning के दो चार छोटे छोटे क्वेश्चन दो तीन कर लेंगे या maths के दो तीन छोटे छोटे क्वेश्चन ढूंढ के कर लेंगे तो भी हो जाएगा। लेकिन देखो ये एक ऐसा सेगमेंट है ना कॉम्प्रिहेंशन मेरे भाई, अभी कॉम्प्रिहेंशन की भी नेक्स्ट वीक क्लास यूट्यूब पे भी लेके आऊंगा, प्रैक्टिस क्लास की, कॉम्प्रिहेंशन कैसे करना है, प्रैक्टिस करना है, और ये पूरा प्रैक्टिस पे ही डिपेंड करता है। कुछ चीजें होती हैं, कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है, बाकी उसके बाद से प्रैक्टिस है। लेकिन इसमें आप 100% श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते कि हमारा कॉम्प्रिहेंशन सही है पूरा का पूरा, एक्यूरेसी आपकी सही रहेगी। अगर मान लो 25 कॉम्प्रिहेंशन आपने ट्राई किया तो हो सकता है आपका 4-5 गलत हो जाए, क्योंकि देखो सोचना ये पूरा थॉट प्रोसेस है और ऑप्शन ऐसा UPSC लिखता है 4-5 ऑप्शन की, कभी-कभी तो लगता है कि चारों सही हैं, लेकिन एलिमिनेट करना पड़ता है, या किसी एक को बताना है तो उसमें से पिक करना, किसी तीन में कंफ्यूजन होता है कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, या किसी दो में कंफ्यूजन होता है, ये भी ये भी हो सकता है। समझ पा रहे हो आप? तो यहां थोड़ी सी परेशानी होती है कि हो सकता है आपने जो सेलेक्ट कर लिया किसी और कारण से उसे गलत कर दिया गया है। एक्यूरेसी होने के बाद भी चांसेज रहते हैं इसमें। आपको मान लो कि 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट किया तो मान लो चांसेज रहते हैं कि 3-4 क्वेश्चन तो आपको हो सकते हैं गलत हो मिनिमम, अगर आपकी एकदम एक्सेलेंट एक्यूरेसी है उसके बाद बात कर रहा हूं। तो अगर इस सेगमेंट पे आपको लग रहा है कि इस सेगमेंट के बिहाफ पे मैं पूरा CSAT Qualify कर लूंगा तो ये भी बेवकूफी होगी आपकी।
और मैं अगर UPSC को सही से समझ पा रहा हूं कि किस तरीके का पैटर्न पिछले 2018 के बाद से चेंज करता आ रहा है और 23 में देखना गजब ही कर दिया, तो जिस तरीके से पैटर्न चेंज करते आ रहा है तो उस हिसाब से अगर आप देखोगे ना मेरे भाई, उस हिसाब से अगर आप देखोगे तो बड़ी समस्या है। पैटर्न चेंज करने की वजह से बच्चे पैटर्न समझ नहीं पा रहे हैं, फिर ट्रेडिशनल पार्ट करते हैं। उस 18 से पहले करते थे ना, आप 18 से पहले का कॉम्प्रहेंशन भी ठीक सा आता था, मतलब नॉर्मल टाइप के आता था, उसमें आप पूरा अगर कर रहे हो तो एक एक्यूरेसी के साथ हो जाता था। लेकिन उसके बाद जो कॉम्प्रहेंशन पूछने लगे हैं तो इसमें कुछ और भी कीवर्ड्स इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, ठीक है। तो अब इसकी वजह से, या कभी-कभी होता कि जो हम जैसे कि कॉम्प्रहेंशन के जो कुछ कीवर्ड्स हैं उनके बिहाफ पे, लेकिन अब जनरल क्वेश्चन भी पूछने लगे हैं कॉम्प्रहेंशन में कीवर्ड को छोड़ के, ठीक है। तो या मान लो सार क्या है, सार भी पूछने लगा तो सार में भी हो सकता है आपको, या आपका कोई एक प्रॉब्लम दे दिया गया, इस समस्या का समाधान क्या होगा, निष्कर्ष क्या निकाल सकते हैं, बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं, ठीक है। प्रतिबिंबित एक आ गया है, नया कीवर्ड आ गया, तो ये बहुत सारे इंट्रोड्यूस हो रहे हैं। ये पिछले 2-3 साल से प्रतिबिंबित वाला 3 साल से फोकस करने लगा है। तो अब थोड़ा सा सिनेरियो चेंज हुआ है इसमें, तो अगर पूरा का पूरा सोचना है तो बेमानी है। तो सबसे सही क्या है तरीका, उसके लिए भी मैं एक वीडियो लाऊंगा कि किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। लेकिन आज की बात, आज बस इतना मुद्दा था कि क्या हम इनके बिना भी सीसेट मैथ और Reasoning के बिना भी कर सकते हैं, तो मेरे हिसाब से तो नहीं है। ओके, क्यों? क्योंकि थोड़ा बहुत तो आपको करना पड़ेगा। अगर इस पे टोटली डिपेंड भी है, बहुत अच्छी एक्यूरेसी है, बहुत अच्छे भी ऐसे भी बच्चे बालक मेल करते हैं या फोन करते हैं कि सर मेरी कॉम्प्रहेंशन बहुत अच्छी है, 20 करता हूं 18 सही होता है, 17 सही हो जाता है। देखो एक और बात बता दूं, अगर पीवाईक्यू सही हो रहा है तब ठीक है। अगर मैं किसी टेस्ट पेपर की बात कर रहा हूं, उसके अकॉर्डिंग अगर मैं एनालिसिस कर रहा हूं ना कॉम्प्रहेंशन की, तो कहीं ना कहीं बेईमानी है। मैं आपको एक एकदम क्लियर फैक्ट बताता हूं। ओके, देखो टेस्ट पेपर के कॉम्प्रहेंशन में ऐसा होता है कि इसमें भाषा सरल रखते हैं लोग, अगर टफ बनाते भी हैं तो वर्ड्स ऐसे रखते हैं कि जिसमें यूज टू आदमी रहता है, लगभग यूज टू रहता है। या आप ऐसा वर्ड्स रखेंगे कि जैसे ग्लोबल वार्मिंग के बारे में लिखा गया है कॉम्प्रहेंशन, तो उसमें ऐसा नहीं कि शब्दों से आपको कंफ्यूज नहीं किया करेंगे वो लोग। अगर मैं ही मुझे ही बोल दिया गया कि मान लो StudyIQ की तरफ से बोले कि विनीत सर 2 कॉम्प्रहेंशन 3 कॉम्प्रहेंशन डिजाइन करके दीजिए आप मुझे, टेस्ट पेपर में डालना है, तो मैं अपने अकॉर्डिंग रखूंगा। दूसरी बात है, मैं जिस भाषा में बोलता हूँ हिंदी, हिंदी भाषा, हिंदी भाषा का मैं टीचर भी हूँ, हिंदी में मैं पूरा सीसेट पढ़ाता ही हूँ, आपको पता भी है हिंदी में भी। तो मैं थोड़ा कोशिश करूंगा, मैं कितना भी टफ करूंगा ना भाई, लेकिन जो प्रचलन में वर्ड होंगे उसी वर्ड को यूज करूंगा।
लेकिन अगर सीसेट का पेपर देने जा रहे हो आप, तो वहां जो कॉम्प्रिहेंशन पूछेंगे तो वो बहुत सारा गूगल ट्रांसलेट का भी मैटर होता है, गूगल ट्रांसलेट या कहीं ट्रांसलेट अजीब गरीब, तो कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो इंग्लिश में एकदम सिंपल होते हैं, एकदम साधारण होते हैं, समझ में आता है, लेकिन हिंदी में उन्हीं का अजीब, मतलब अजीब उसका ट्रांसलेट कर दिया गया होता है, कंफ्यूजन उसमें भी हो जाता है, समझ पा रहे हैं आप? तो थोड़ा सा इन सब बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। अगर आपकी एक्यूरेसी फिर वहां आप उलझ सकते हो वहां पे। तो मैं कहना यह चाह रहा हूं कि टेस्ट पेपर में अगर अच्छा स्कोर आ रहा है, कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूं, तो ऐसा मत मानना कि वही एक्यूरेसी आपका सीसेट में भी हो पाएगा, थोड़ा सा उससे कम ही लेके चलना। ओके, क्या पता कि कुछ और इंट्रोड्यूस कर दे, कोई कीवर्ड्स नया इंट्रोड्यूस कर दे कुछ तरीके का, तो वो तो आपके लिए नया होगा, तो फिर आप परेशान हो जाएंगे। तो कुल मिला के आप सबसे अच्छा तरीका है कि मैं बता दूं कि अगर maths Reasoning कमजोर है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप इस पर डिपेंडेंट रहिए, बहुत ज्यादा करिए, लेकिन, लेकिन एक बात का ध्यान रखिए कि maths के कुछ सिंपल, कुछ चार पांच चैप्टर जो सिंपल है या जिनके क्वेश्चंस आपको लगता है कि ठीक है हो जाएंगे, नॉर्मल आते हैं, कर लेंगे, और Reasoning के Reasoning पूरी तैयार कर लीजिए। Reasoning पूरी नहीं भी कर रहे हैं तो इसके भी कम से कम पांच सात चैप्टर जो है अच्छे अच्छे वाले, वो मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से, वो जरूर तैयार करिए। और ये जो पार्ट है ना भाई, ये एकदम रिलैक्स दे देता है आपको कि UPSC CSAT के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं कहूं तो इस पे अभी ध्यान दिया ही नहीं है UPSC क्वेश्चन टफ करने के लिए। Reasoning का, Reasoning का ज्यादा टफ नहीं होता, बस आराम से एक पैटर्न में आता है। इसका आप ये समझ लो 80% क्वेश्चन 10 दिया ना, 80% 8 क्वेश्चन आप कर लोगे, एक दो क्वेश्चन चलो हो सकता है मिसलेनियस, लेकिन 8 आप कर जाओगे, बड़े अच्छे से कर जाओगे, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखिए आप, ओके। तो आपको क्या करना है, अगर कमजोर है तो कोई बात नहीं, कुछ सिंपल कुछ चैप्टर, अभी भी बहुत टाइम है, अभी भी ऐसा नहीं है कि टाइम नहीं है, खत्म हो गया आपका 2024 के लिए। 2024 में एक प्लान वे में आप करेंगे, तैयारी स्टार्ट करेंगे। अगर आप पहले को नहीं पढ़, पढ़ चुके हैं, अभी नहीं पढ़ रहे हैं, या पहले थोड़ा लेट हो गया सीसेट के लिए, अब डर लगने लगा है, तो घबराइए बिल्कुल मत। सबसे पहले Reasoning के चैप्टर्स उठाइए और Reasoning पूरा अच्छे से कर लीजिए। कोई भी स्टैंडर्ड बुक उठाइए, और Reasoning में ज्यादा कॉन्सेप्ट होता भी नहीं है, हर चैप्टर में छोटे छोटे दो चार कॉन्सेप्ट। बाकी अगर प्रॉब्लम हो तो मेरे बैच में है, मैं बैच में पढ़ा चुका हूँ, लगभग Reasoning का पूरा खत्म हो चुका है, एक दो चैप्टर बचेगा, एक दो चैप्टर है मिसलेनियस, तो वो मैं करा दूंगा। ओके, अगर बैच नहीं, अगर वाईटी को आप फॉलो करते हैं तो यूट्यूब पे भी बहुत सारी क्लासेस ले चुका हूं और आने वाले सीजन में और भी लूंगा मैं, आने वाले अपकमिंग दिनों में लेने वाला हूं। मैराथन वगैरह चल ही रही है हमारी, मैराथन एक ले चुका हूं, इस पर वो भी देख लीजिएगा आप। ओके, तो कुल मिला के आप यूट्यूब की भी मदद ले सकते हैं। अगर आप कहीं और भी पढ़ते हैं कोई बात नहीं, वहां से भी, लेकिन कंप्लीट करिए सिलेबस अपना। Reasoning में छोड़ने की कोशिश ना करिए, बड़ा ही सिंपल होता है Reasoning. थोड़ा सा आप ध्यान दोगे ना, 10 से 15 दिन अगर ढंग से देख लिए ना Reasoning, और एक एक चैप्टर के 50-50 क्वेश्चन कर लिए, तो Reasoning में आपके ये समझ लो कि नंबर आ ही जाएंगे आपके। बच गया maths. अब maths में देखो, maths भी पूरा छोड़ना बेवकूफी है।
पूरी बेवकूफी है, पूरा छोड़ना है। maths भी पूरा मत पढ़िए, लेकिन कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जिनके सिंपल, क्योंकि maths अगर मान लो, maths में देखो कि सबसे कम यही चौंतीस क्वेश्चन आए थे 2022 में, अगर चौ, ये चौंतीस क्वेश्चन में मैं अगर डेटा निकालूं तो कम से कम 12-15 क्वेश्चन सिंपल थे। मान लो 20 क्वेश्चन टफ है तो 12 से 15 क्वेश्चन सिंपल भी होता है। तो maths में भी ये होता है, टफ सिंपल होता है। अब हम टफ देख के घबरा जाते हैं या बड़ा स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन देख के घबरा जाते हैं, तो वो मत करिए, उतना उस लेवल तक का ना, ना सोचिए कि टफ आएगा तो क्या करेंगे। इसमें भी सिंपल ढूंढिए सॉल्व करिए, इसमें भी सिंपल ढूंढिए सॉल्व करिए, बहुत बिगड़ा नहीं है कुछ। समय ऐसा ये मत सोचिए कि समय मेरा बहुत बर्बाद हो गया कैसे कर पाऊंगा, बिल्कुल नहीं। सबसे पहले तो आप घबराना छोड़िए और चैप्टर वाइज उठाइए और इनको करिए, और कॉम्प्रिहेंशन डेली दस बारह पंद्रह प्रैक्टिस करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए, आराम से सी सेट हो जाएगा। हिंदी माध्यम वालों का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है, और रिजल्ट खराब होने का प्रॉब्लम यही है कि सी सेट में घबराना। प्लान वे में करिए हो जाएगा। हमें करना सब है, थोड़ा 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 सबको करना है। कमजोर है तो भी थोड़ा सा इसका, अब थोड़ा थोड़ा करेंगे तो उसका फायदा पता है क्या है, कॉम्प्रिहेंशन में भी कुछ जो टफ आएंगे कीवर्ड वाला तो कुछ छोड़ने का यहाँ भी मार्जिन बच जाएगा। अब मान लो आप इसी पे डिपेंड हो गए तो इसका सारा का सारा पार्ट करना पड़ेगा, या मान लो किसी दो पे डिपेंड हो गए तो इनका दोनों का सारा पार्ट करना पड़ेगा। पैंतीस क्वेश्चन भी तो करने में। अगर मान लो सब पे डिपेंड है, maths के भी दस बारह कर ले रहे हैं आप, तो आराम से देखो इसके जो टफ है छोड़ सकते हैं, इसका भी कुछ टफ पार्ट छोड़ सकते हैं, मतलब सबका सिंपल सिंपल सिंपल। तो सिंपल ढूंढिए सॉल्व करिए। और मैं यकीन दिलाता हूं कि हर मैं किसी भी ईयर की बात करोगे ना आप, तो हर साल की अगर बात करेंगे तो कम से कम चालीस क्वेश्चन ऐसे आते हैं, पैंतीस से चालीस क्वेश्चन एकदम साधारण होते हैं, आसान होते हैं। तीनों अगर सेगमेंट उठा लेंगे, बस उसको करने की जरूरत है हमें, समझ गए? तो बेसिक जानिए। अच्छा, मैथ में कौन कौन से चैप्टर पे आप ध्यान देखो, Reasoning में कौन कौन से देखो ये जरूर पढ़ लीजिए, और उसके बाद से और उसके बाद से ये श्रृंखला परीक्षण और ये वर्गीकरण वाला ये पढ़ लीजिए, ओके। फिर उसके बाद घन घना पासा, फिर उसके बाद से पहली परीक्षण, अच्छा घड़ी कैलेंडर दोनों पढ़ लीजिए, दोनों में से मतलब एक क्वेश्चन ये फिक्स है। संख्या समस्याएं हैं, तो ये ऐसे चैप्टर्स हैं कि इनके क्वेश्चंस हमेशा आता ही आता है, मतलब हर साल तीन चार इतने ही करेंगे तो आपको आठ क्वेश्चन दिख जाएंगे, इतने से ही आपको आठ। फिर बाकी ब्लड रिलेशन मन करे उसके बाद पढ़ लीजिए, डिस्टेंस डायरेक्शन, मतलब दस दिन का सिलेबस है ये, मुश्किल से दस दिन का, एक दिन में एक चैप्टर और उसके चालीस पचास क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे, दो तीन तीन घंटे अगर रखेंगे सी साइड के लिए भी दो से ढाई घंटे या तीन घंटे भी रखेंगे, अब तो रखना ही पड़ेगा। अब मान के चलने अगर पूरे साल आप जीएस दिए हैं तो अब सी साइड के लिए इतना तो बनता है, इतना तो रिस्पेक्ट इसका बनता है कि कम से कम तीन घंटा डेली पढ़ा जाए। तीन घंटा भी पढ़ेंगे तो दो घंटा कॉन्सेप्ट, एक घंटा प्रैक्टिस, दो घंटा कॉन्सेप्ट, एक घंटा प्रैक्टिस, और हर चैप्टर में ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं, छोटा सा दो तीन कॉन्सेप्ट होते हैं हर चैप्टर की बात बता रहा हूँ, फिर प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस।
वीडियोज वगैरह इसके देख लीजिए। maths भी इग्नोर ना करिए, maths में थोड़ा संख्या पद्धति का जो सिंपल वर्जन है वो कर लीजिए। बेसिक सी जो बातें हैं जैसे यूनिट प्लेस, रिमाइंडर थ्योरम, फिर फैक्टर की बात हो गई, नंबर ऑफ जीरोस की बात हो गई, फिर उसके बाद से दो नंबर का मल्टीप्लाई होता है तो कैसे निकालते हैं ऐड करने पे, ये वाले जो मिसलेनियस टाइप के पूछते हैं उस टाइप के क्वेश्चंस। डिविजिबिलिटी रूल का एक दो कर लीजिए, सारा नहीं करना लेकिन कुछ कर लीजिए। नंबर सिस्टम कर लेंगे और एच सी एफ एल का भी रिलेट करके कर लेंगे तो आपका यहाँ पे चार पांच क्वेश्चन, तीन चार क्वेश्चन, चार क्वेश्चन आराम से। और अगर कोशिश करिए इनको भी कर लीजिए, क्रम से क्रमचय संचय का बेसिक कर लीजिए। ये बहुत टफ लगता है लेकिन टफ नहीं है, मैंने करा है, यहाँ पे क्लास लिया है, उसको देख सकते हैं दोनों का। ओके, तो इसका भी सिंपल अगर ढूंढेंगे तो इन दोनों चैप्टर का मिला के कुछ नहीं तो हर साल छः सात छः सात क्वेश्चन हो सकता है। रीअरेंजमेंट का भी अगर साथ में इंक्लूड कर लेंगे तो इसमें भी तीन चार हो जाएगा, चार तीन चार हो जाएगा, तीन चार maths में हो जाएगा, तो छः सात हो गया। मतलब स्मार्ट स्ट्रेटेजी। बाकी सिलेबस छोड़ भी रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन इनके अगर कर लिए तो आठ या नौ क्वेश्चन हो जाएंगे आपके। अगर मन करे इसके बाद तो कुछ ये परसेंटेज वाला पार्ट उठा के ये सब कर लीजिएगा यहां से यहां तक वाले। अच्छा, इसके बाद अगर करना होगा तो क्षेत्रमिति, इसका भी एक फिक्स क्वेश्चन आता है और आजकल बस फिगर को एडजस्टमेंट करने वाला ही आ रहा है क्वेश्चन। ओके, तो ध्यान से अगर करेंगे तो आपको बहुत, आपका समय भी बहुत बचेगा और आप आराम से कर भी पाओगे। समझ गए आप? तो इनको थोड़ा सा देखिए ध्यान से और करिए। ओके, फिलहाल इतना बस कर लीजिए, बस हो जाएगा आपका। फिलहाल मैं एक बात बता दूं कि अगर आपको पी टू आई बैच में हमारा प्रीलिम्स इंटरव्यू तक के बैच में आपको इनरोल करना होगा, करना है तो 26 अप्रैल से एक बैच आ रहा है। ओके, सुबह 8 बजे का बैच है और शानदार बैच है ये। और इसमें आप प्रीलिम्स इंटरव्यू तक का सफर अगर एक अनुभवी टीम के साथ तय करना चाहते हैं और एक डेडिकेटेड टीम के साथ तय करना चाहते हैं तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, बैच में खासियत है कि 18 किताब भी मिलते हैं साथ में, 18 बुक का सेट मिलता है। अगर आप वीटी लाइव कोड इस्तेमाल करेंगे तो आप आ, आपको इतने प्राइस में ये बैच अवेलेबल हो जाएगा, मतलब हाईली डिस्काउंट मिल जाएगा आपको इस पे। ओके, लेकिन वीटी लाइव कोड यूज करिएगा। फिलहाल अगर आपको कोई प्रॉब्लम भी होगी, अगर इनकेस मान लो कि कुछ अगर वहां पे कुछ इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा चाहिए तो आप StudyIQ के एप्लीकेशन पे जाएंगे, वहां नंबर मिल जाएगा आपको। उस नंबर को एक बार आप उस पर कॉल करेंगे तो आपको और भी बैचेस के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएंगे। हिंदी माध्यम का बैच है। ओके, फिर अगर आपको सेपरेट सी सेट का भी बैच चाहिए तो सी सेट के भी बैच में आपको ये है हमारा मार्च का बैच है, इसमें आपको एनरोलमेंट मिल जाएगा और ये इतने कम प्राइस पे ये अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, वीटी लाइव कोड यूज करेंगे तो इतने कम पैसे पे आपको मिल जाएगा। ओके, तो ये जानकारी है। अगर इसके बाद भी कोई आपको प्रॉब्लम होगा, बैच के बारे में जानकारी चाहिए तो मेरे से भी, या कुछ भी डाउट्स वगैरह हो तो आप यहाँ पूछ सकते हैं। V T live Vineet dot Tiwari at the rate study I Q dot com, ये मेरा मेल है। ओके, और मेरा टेलीग्राम चैनल है Vineet Tiwari maths से, तो इससे भी जुड़ जाइए। ओके, फिलहाल ये देख लीजिए। और आज का क्लास का मुद्दा था हमारा, अगर मैथ Reasoning कमजोर है तो UPSC CSAT कैसे क्लियर कर सकते हैं, इसके बारे में हमने चर्चा की है। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा क्या करना है। देखो घबराइए बिल्कुल मत, नहीं मत, जो जो पर्टिकुलर चैप्टर मैंने बोला बस उनको एक बार ध्यान रखेंगे, ध्यान से उनको कर, ज्यादा नहीं करना, थोड़ा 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 कर लेंगे तो एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी से अगर फॉलो करेंगे तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाओगे। लेकिन अगर घबराओगे, किसी एक पार्ट पे डिपेंड हो जाओगे, टोटली कॉम्प्रहेंशन पे हो जाओगे या टोटली maths पे भी हो जाओगे तो वो भी बेवकूफ़ी होगी। थोड़ा थोड़ा करिए, सब कर लीजिए, ठीक है। अब आगे और भी लेके आएंगे ऐसी वीडियोज, हर एक सैटरडे को लेके आता हूँ, नेक्स्ट सैटरडे को भी कुछ ऐसा ही लेके आऊंगा। तो उसके बीच में आपको अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप मेरे को डायरेक्ट मेल कर सकते हैं। चलिए ठीक है, अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं हम अगली क्लास में।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.